वेल्कम टू एडू एक्सप्रेस जैसा कि हमने 64th BPSC का 1st और 2nd question आपको बताया था ठीक है उसी सीरीज में आगे बढ़ते हुए हम आपको 3rd question कराने जा रहे हैं ठीक है और आपके लिए जो 65th BPSC के लिए मेंस एक्जाम के लिए बहुत होने जा रहा है जैसा कि आपको पता ह कि 72 marks का बेटेज रहता है ठीक और इसमें आप even 70 out of 70 score 72 out of 72 score कर सकते हैं बहुत ही scoring रहता है और जो कि आपके जो एक्जाम में यानि सेलेक्शन में काफी crucial role play करेगा तो चलिए आप अगर इससे पहले मेरे बार में जाना चाहते है स्टार्ट करने से पहले तो मैं सुन वी रह इसके chapter 1 end of chapter 2 जो है आपके BPSC को cover कर देंगे ठीक है अगर आप लेना चाहें तो बहुत इसी ग्रिये flip card और Amazon पर available होगी और बाकि SSC CGL की बात करें तो यह tier 2 में paper 3rd के लिए especially यह book है जो के JSO यानि SSC JSO या फिर statistical invigilator grade 2 उसके लिए बिलकुल dedicated वोग है जो कि आपको selection easily दिल इसमें ठीक है और यह मेरा YouTube channel है आप इस पर follow कर सकते हैं आप every page पर follow कर सकते हैं ठीक है फोकस education बड़ा नाम से ठीक है तो चलिए आपको दिखाते है next question जो पूछा गया जैसा कि दो तो हमने बता दिए यह third question है जो कि BPSC 64 में पूछा गया था में इसमें और इसमें जो इस बेस्ट यानि यह जो है आपके 2012-17 तक का यह analysis दे रखा है ठीक है और population दे रखिया और इसके बेस्ट पर आपको यह 5 question पूछे है तो चलिए वन वाइवन स्टार्ट करेंगे तो वन वाइवन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक follow नहीं किया कहीं आप चाहें त सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे आने वाले अपडेट आपको टाइम से मिलते रहें तो चले स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेशन पहला कोशन है तो 17 में देश एक ही जन संक्या का कितना प्रत्सिफप है ठीक है तो अगर बेस एक तो यह क्या है एक तो इस तरीके से यह डॉट है और यह वाला इस तरीके का यह फरक है ठीक है तो चलिए आप देख लीजिए इसमें बेसिकली यह जो है कितना हो जाएगा आपका 60 ठीक है तो 60 हो गया आपका और टोटल की बात करें तो देखिए 60 यह हो गया 67 यानि 67 68 68 करेंगे यह होगा और 72 यह होगा और यह तो आपका 60 था तो सबको यहां पर जोड़ने 60 प्लस 68 प्लस 72 कितना पर्षेंट की बात कर रहा है तो पर्षेंटेज का मल्टिप्लाई कर दीजिए तो आप देखेंगे क 60 बटे 200 इंटू 100 तो यह आपका आजागा 30 30 ठीक है तो यह पर आपका पहला कुश्चिन जो है सौल होता है आंसर आपका 30 परसेंट आजागा तो चलिए नेक्स्ट करते हैं आपको मजा आ रहा हुआ काफी सिंपल में मैं कोसिस कर रहा हूँ आपको बताने की ठीक है तो दे 20 30 believed की संख्या कितनी है तो बैसे कई जब लिंगा की बात आती हैतो एन्य 2016 पर्षण पर यानी व्यक्ति एक जार व्यक्तिएंटॉपर कितनी महिला यहीरी तो रहें पाऌगाँ अगर टोटल बात करें तो यह 2000 हुए ठीक है और यह अगर बात करें तो यह 210.7 ठीक है यानि बेसकल गया जार पर 211.7 त्यमिद्ध है वी और C की मिलाग के, ठीण, अब देखिए, बैसे total अगर देखें, 2016 में, इदे आप देख सकते हैं, 2016 में, बी और C, बी और C को ने, यह 65 यह है, और 65 यह, मतलब B और C, B प्लस C की बात करें, 2016 में, 2016 में, तो देखो 65 प्लस, 65 किस में दे रखें, करोड में दे रखें, तो यह आपका 130 करोड जो है यह टोटल हो गया 130 करोड टोटल हो गया तो देखिए आपको क्या करना है आप बेसिकली जो 130 करोड है यह क्या है यह 2000 प्लस यह 211.7 इन दोनों को मिला के बनना यानि यह बात करें 211.7 की वैल्यू दे रखे 130 करोड यानि 221.7 की वैल्यू 130 करोड बेसिकली निकालनी कितनी है आपको 211.7 की यह क्योंकि इसी से मिला की निकलाईगी तो चलिए 211.7 की वैल्यू आपको निकालनी है 130 बटे 2211.7 इन टू 211.7 ठीक है इतने करोड ठीक तो आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो आपको यह सौल करेंगे तो यह आपका आजगा 12.44 करोड ठीक है तो यह जो है एक सबसे सिंपल तरीका है बाकी तरीके और भी कुछ हो सकते हैं और यह easy to understand है ठीक है तो चलिए स्टा इस question में क्या पूछा है तो देखिए यहां पर कह रहा है कि A में A में इस्तरियों की संख्या A में इस्तरियों की संख्या वर्स 14 में 21.25 करोड ठीक है तो 17 में A का लिंगानुपाद क्या होगा तो देख बहुत सिंपल है क्योंकि यहां पर एक ही trend फॉल होगा जैसे 2014 की बात कर ला है तो जो लिंगानुपाद है आपका ठीक है लिंगानुपाद में लिख दा लिंगानुपाद जो इसमें होगा वही यहां पर रहेगा क्योंकि बाकी कोई trend चेंज्ज करने की बात कहीं नहीं है question में तो सीधी सी बात है यह से मानना पड़ेगा तो बिसकली जो यहां टोटल यह जन संग्यादे रखीए टोटल तो देखिए 2014 कौनसा ये वाला और इसमें total दे रखाए 45 एक यवात चलिए यह कोई बात चलिए आपका讞े यहां पर यहां पर दौनों का टिफ्रेंस निकालने आपको बेसिकली तो यह 23.75 करोड इतने पर आगे तो यहां पर रेषियो को बेसिकली पर जो रेषियो निकालते हैं उसमें क्या करते आपको प्रोष मतलब जोसे सेक्स रेसी यह नहीं लिंगान उपात निकालेंगे लिंगान उपात तो उसमें क्या करेंगे महिलाओं की संख्या उपर महिलाओं की संख्या ठीक है डिवाइड वाइप पुरुस पुरुसों की संख्या ठीक और इन्टू एक हजार क्योंकि एक हजार पर निकालते हैं तो महिलाओं की संग्या कितनी है 21.25 करोड और पुरुसों की संग्या कितनी है 23.75 करोड मैं करोड नहीं दिख रहा हूं यहाप उतनी 0 लगा लें करोड की ठीक है इन्टू 1000 तो आप पाएंगे कि यह करीब 900 सॉरी 894.74 इतने जो है यह जो है आपका सेक्स रेसियो यानि लिंगानोपाद निकल आएगा आपको क्लियर होगा थोड़ा राइटिंग जरूर वैसी है लेकिन पॉंसेप्ट जो है आपको सिंपल में मैं बताने की कोसिस कर दा हू में ब्रदी जो है अधिक्तम दर्ज की गई है तो देखिए यह जैसा कि मैंने सेकंड कोशन में मैं बता रहा था ऐसा कोशन जब आता है तो आपको एकदम सिस्टमेटिकल यह आप सॉल्व करेंगे जिससे जो एक्जामनेर है उसमें एक अच्छा इंपक्त पड़े वह सही तरीके से जो आपको देखें उसे easy to understand हो तो आपको marks जो है पूरे पूरे देने के chances उसके रहते हैं ठीक है तो देखिए पहले तो आपको जितनी year दे रखी है वह लिख लीजिए चलिए 2012 लिख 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 लिया 2000 थोड़ा सा उपर से लिखता हूं क्योंकि काफी ज्यादा यह दे रखी है 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017 ठीक सारी हो गई अब देखिए आपको यह कितनी दे रखें एक दो तीन तो देखिए A प्लस B प्लस C और यह आपको करोड में दे रखा है ठीक है तो चलिए ध्यान रखीए आपको करोड में value solve करने हैं आप paper में solve करने हैं तो आप उतनी 0 जरूर लगा है यह फिर करोड लिख देखिए आप देखेंगे 40 हो जारा यह 2012 में देखेंगे आप देखिए यह कितना 40 ठीक है और B कितना है 45 C कितना है 52 तो लिख दीजिए प्लस 45 प्लस 52 तो आप टोटल करेंगे तो कितना आजागा सॉरी 53 52 52 के रावंड हां 52 के रावंड बैठेगा तो जब आप इसे solve करेंगे तो यह आपको हुगा 136 ठीक है अब दोया 13 में देख लीजिए यह दोया 13 में आ और यह कितना है 53 42 प्लस आपका 50 प्लस 53 तो यह आपको जाएगा 135 पांच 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 दस चोड़ा 145 राइट 145 इतने करोड राइट यह करोड भी जरूर लिखें नहीं तो वहां पर जो है आपके मार्क्स कट जाएंगे ठीक है चलिए 14 की बात कर दें चोड़ा में आपका देखेंगे तो 155 माद्म हैं акol करोड चल 변 कि बात कर लेते 그 कि इतना है 53 एक्शूरा एक डूरा इसम्फीट्टưởng सब्सक्राइब तो आप देखेंगे यह कितना हो जाएगा सार्ट सार्ट एक सो बाईस और एक सो पच्पन एक सो पच्पन नहीं एक सो पच्पन पुराना था यह जाएगा आपका 65 65 तो पच्पन प्लस 65 प्लस 65 तो जब आप इससे देखेंगे 65 पैसट एक सो तीस 185 करोड ठीक है अब आप 17 में देख लीजिए 17 में देखेंगे तो यह कितना है यह आपका 60 यह आपका 68 और यह 72 तो 60 सिक्स्टी एट इससेवन्टेट्ट तो आपका 200 करोड ठीक है अब आपको पर्षंटेज में निकालना था देखिए आप पर्षंटेज इंक्रीज उच्पूछ रहा है कौन सी साहल में जो अधिकतम ब्रद्दी दर्ज की गई है तो अधिकतम ब्रद्दी अब जैसे एक तो देखें इसके लिए निकलाएगा 145 145 माइनस 136 बटे 136 इंटू 100 तो जब आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो आप जो है 8.9 के अराउंड आ जाएगा ठीक है चलिए इसे देखेंगे तो 155 माइनस 145 डिबाइड वाई 145 ठीक है इंटू 100 तो जब आप इसे कैलकुलेट तो यह जागा 6.89 परशेंट आ जाएगा अब आप इसकी बात करें इसमें कितना आजाएगा 175 माइनस 155 डिवाइड वाई 175 इंटू 100 तो देखिए यह कितना जाएगा 5.71 परशेंट आ जाएगा चलिए नेक्स्ट करते हैं यहाँ पे आप 200 माइनस 185 डिवाइड वाई 185 इंटू 100 तो कैलकुलेट करेंगे तो यह आ जाएगा 8.11 तो अब क्वेश्चन में जो पूछा गया वो है मैक्सिम्म की बात आपका क्या हो जाएगा देखिए 2,015 जो है आपका मैक्सिम्म है जो कि 12.9 इंक्रीस हो जाएगा इसका यह कर रहें करें तो यह काशल करते हैं मैक्सिम्म अधिक्तम ठीक है आपका अंसर हो गया चलिए नेक्स्ट करतें नेक्स्ट वर्ष्ण में किया रहा किस वर्ष्ण में जन से रहा हूं उसमें maximum पूची गई थी इसमें minimum पूची गई है तो basically आपको वैसे ही यहाँ पर पूरा भी बनाना है तो मैं दुबारा से नहीं बता रहा हूं मैं इसी में जो है आपको रड़ा question बता दे रहा हूं ठीक है तो देखिए आपको क्या करना है यह तो सब कुछ आपको वैसे ही calculate करना जैसे भी किया था ठीक है यह अब आप इसमें देख ली सबसे कम किसमें है सबसे कम देखेंगे तो 5.71 5.71 जो कि 2016 में है तो ठीक है तो चलिए देखिए यह भी आपका question हो गया basically यानि एक ही question से लोगे आपको वहाँ पर गरना है एक्जाम में वह जैसा अभी करा था तो यहां पर भी पूरा पूरा लिखेंगे हैं हैंना मेरी तरह वहाँ पर सिर्फ उड़ाव में एसे ना लेखतें कि इतना लिए नियूंता में आप पूरा लिखें जोसे पूरे नमबर आपको मिले ठीक है आपको कॉपी करने को ज़्यादा टाइम नहीं लगा जब आप हो जाएगा तो कॉपी तो एजी ली हो जाएगा तो थैंक्स पर वाचिंग लाइक सेर एंड सब्सक्राइब